Good morning all dear friends, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में आप देख रहे हैं gyansetu subodh कार्य पुस्तिका अंग्रेजी का अध्ययन करेंगे, तो वीडियो को अंत तक बने रहें और अच्छी तरह से देखकर समझकर ही कार्य पुस्तिका को तैयार करें। अगर पिछले वीडियो को नहीं देखेंगे तो playlist में जाइए बच्चों और अच्छी तरह से देखें। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिए हैं, यहाँ से भी जाके अच्छी तरह से वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं पेज नंबर हम पाँच का अध्ययन कर रहे हैं बच्चों, ध्यान से दीजिए। ये पेज नंबर आपका पाँच है और यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन को क्या कह रहा है, चिन्ह, इसको कहते हैं पंक्चुएटेड कहते हैं। चिन्ह को दीजिए, चिन्ह कहाँ पर लगेगा, कैपिटल लेटर कहाँ लगेगा, स्मॉल लेटर कहाँ, उसको देख के बनाना है। जैसे माया इज फ्रॉम जयपुर, तो यहाँ देखिए माया आपका स्मॉल लेटर है तो आपको कैपिटल लेटर लिखना है। ये कह रहा है स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर, ये आपको देख के पूरा करना है। जैसे सुमित, एस आपका यहाँ छोटी वर्ण है तो यहाँ आपको बड़ी वर्ण लिखना है। ये आपका स्मॉल लेटर है, इसको कैपिटल लेटर में लिखना है और उसी को पुनः लिख देना है। जैसे I went, आई छोटा है तो ये आपको बड़ा देके आपको पूरा करना है और इसी सेंटेंस को हूबहू लिख देना है, इसमें नो चेंजिंग, कोई चेंजिंग नहीं करना है और अंत में आप फुल स्टॉप का चिन्ह करेंगे। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। जैसे यहाँ है रिया, रिया आपका यहाँ देखिए आर छोटी है तो आपको बड़ी लिखना है, कुछ करना चेंज नहीं है, आपको बड़ी लिखना है और बाकी सेंटेंस आपका देखिए हूबहू लिख देना है। और यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर आपको इन्वर्टेड कोमा का प्रयोग कर सकता हूँ ऊपर में, she is a brave girl, तो ये आपका काफ़ी यूजफुल रहेगा। इस तरह से ऊपर में उदाहरण चिन्ह का प्रयोग करके आप सेंटेंस को लिख सकते हैं। और सी नंबर में वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते थे, तो वेयर डू यू लिव लिखेंगे और इसको क्या लेंगे, छोटी वर्ण है तो आपको बड़ी वर्ण लिखना है, तो ये लिखिए W H E R where do you live, यहाँ कोई चिन्ह नहीं है, आप यहाँ प्रश्नवाचक का चिन्ह दीजिए बच्चों, यही इसमें कहा जा रहा है। और डी मेरा I like to eat mango, तो यहाँ आप देखेंगे आई लाइक टू, यहाँ लिखा I like, यहाँ छोटा है तो यहाँ को बड़ा लिखना, I like to eat mango, और यहाँ पर कॉमा दीजिए बच्चों, यहाँ कॉमा देंगे, ये आपका बनाना है एंड एप्पल, ये आपका हो गया। इस तरह से बच्चों ये देखते हैं आपका कंप्लीट हो जाता है कि चिन्ह का प्रयोग करेंगे, सही ढंग से इसको बनाएंगे। अब चलिए बच्चों देख रहे हैं ये क्वेश्चन नंबर में कौन सा है, ये जी ग्रेड देख रहे हैं, read the poem and rewrite using correct punctuation mark. आप कहता है कौन सा चिन्ह कहाँ लगेगा बच्चों, ये आपको लिखने के लिए कहा जा रहा है। तो इसको पढ़िए। In England once there lived a big and wonderful clever pig, to every everybody it was plain. तो ये देख रहे हैं ये आपका पोएम आपके पास है, तो इसको हूबहू लिखना है इसी तरह, लेकिन इसमें क्या मिस्टेक है, मिस्टेक को सुधार कर आपको लिखना है। चलिए इसको अच्छी तरह से कैसे लिखेंगे, चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं आपके पास दिखाई दे रहा है, तो इस तरह से सेंटेंस को लिखिए और यहाँ भी इस तरह से सेंटेंस को लिखिए आप, अच्छी तरह से आप देख लिए, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इस तरह से समझ समझ कर आप लिखने का प्रयास करेंगे बच्चों। आते हैं नेक्स्ट पेज पर, यहाँ देख रहे हैं इसी तरह से आपको लिखना है। पहले में लिखेंगे कैपिटल लेटर, और अंत में देंगे यहाँ प्रश्नवाचक का चिन्ह। जहाँ भी वाट वाई रहे तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, प्रश्नवाचक का चिन्ह देंगे। यहाँ आपका राउंड है और सेंटेंस को क्या लिखेंगे, इसी सेंटेंस को लिखना है, जो सेंटेंस है इसी सेंटेंस को उतार देना है। और इसमें से देखिए सब में छोटी है तो यहाँ आपको बड़ी लिखना है, यानी यहाँ आपका कैपिटल लेटर लिखना है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा और इसी तरह से आप लिखने का प्रयास करेंगे। अब चलते हैं, आपके पास दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखिए सेंटेंस है, rewrite the sentences in the right order using the correct punctuation mark. यहाँ पर आपको सेंटेंस बनाना है, यहाँ पर कुछ जंबल वर्ड दिए हुए हैं, इसको सिलसिलेवार ढंग से लिखना है और इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह लगेगा या फुल स्टॉप का चिन्ह लगेगा, ये आपको लिखना है। यहाँ देख रहे हैं बच्चों, ये rewrite the sentences in the right order using the correct punctuation mark. तो इस तरह से लिखेंगे, this is my house, there are toys in my bag, do you have a pen, प्रश्नवाचक का चिन्ह लिखेंगे और I am ten years old. इस तरह से आपका सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पर देख रहे हैं क्या fun with grammar. What is a sentence, वाक्य क्या है, वाक्य किसे कहते हैं, तो लिखेंगे a combination of word to give a complete meaning is called sentences. शब्दों का ऐसा समूह जिसका पूर्ण अर्थ समझ में आ जाए उसे वाक्य कहते हैं, यही करा। There are various type of sentences depending upon their structure and function. Let us now about type of sentences. तो इसमें हम देखेंगे किस किस तरह के सेंटेंस होते हैं। तो यहाँ आपके पास दिखाई दे रहा है, देख रहे हैं अच्छी तरह से देखिए, तो ये सेंटेंस आप देख रहे हैं आपका है पॉजिटिव सेंटेंस, निगेटिव सेंटेंस। तो निगेटिव सेंटेंस कैसे कहते हैं, पॉजिटिव सेंटेंस कैसे कहते हैं, ये आपके पास दिखाई दे रहा। तो चलिए इसका नेक्स्ट क्लास में हम आएंगे ये पेज नंबर सेवन को लेकर और अच्छी तरह से बताएंगे कि कैसे इसमें भरा जाएगा। अगर वीडियो काफ़ी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करते चलिए, दोस्तों को शेयर कर सकते हैं और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching my video.